साहियो सुन्ये हम लोग बाहर से आये हैं ये शिल्डी में कोई साई नाम का फकीर रहता है ना हाँ हमें उससे मिलना है वो तो खंडर में रहता है पास ही है सीधा जाके दाएं मुड़ जाए जी धन्यवाद अरे सुनो ये वही खंडर है ना जहां वो फकीर रहता है आप लोगों से भूल हुई है ना तो ये खंडर है और ना ही यहां कोई फकीर रहते हैं ये कैसी बाते कर रहे हैं आप हमें तो यही पता बताया है लेकिन लगता तो ये खंडर ही है खंडर नहीं द्वारका माई है। किसी के लिए वैद। किसी के लिए गुरुुू किसी के लिए परम पिता, किसी के लिए मा, तो किसी के लिए सखा अपने कर्म से धर्म की राह सिखाते हुए, सब के हिर्दय पर विजय पा रहे हैं वो वकीर के रूप में ऐसे राजा है वो जो सब के मन को अपनी करुणा से मोह रहे है ऐसे श्री कृष्ण का स्वरूप है वो तो फिर मतुरा कहो, व्रिंदावन कहो, द्वारका कहो या घंडर यह तुम पर निर्भर करता है कि तुम उन्हें कहां ढूनना चाहते हूँ मुझे तो इनके दर्शन यही हुए इस मिट्टी ने उनके चरनो को सपर्ष किया है और जो लोग यहां आते है वो भाग्यशाली है इस मिट्टी का तिलक करने का अफसर मिला है उन्हें हम बड़ी दूर से उन्हें ढूंगते होई यहां आये हैं वो कहा है सही समय का इंतजार करिये वो जहां कहीं भी है सबकी पुकार सुन रहे हैं मुझे उन्हें से मिलना बहुत ज़रूरी है मेरे बेटी के तवियत बहुत बिगड़ गई है मुझे दवाई चाहिए और मेरी मा की आँखों की रोश्ली जा रही है साई जरूर कोई चमतकार करेंगे है न मेरा बेल खो गया है सुना है साई ने जंगल से किसी की घोड़ी ढूंड दी थी अब मेरा बेल भी ज़रूर मिल जाएगा साई यह सब आपसे मिलने आए साई हमारी मदद कीजिए मदद करो साई रुकिये रुकिये एक एक करके बोलिए साई सबकी सुनेंगे सबकी सहायता करेंगे मैं आप सबकी सहायता अवश्य करूंगा लेकिन बदले में तुम लोग मुझे क्या दोगे साई लेकिन हमने तो सुनाता फकीर हैं बिना कुछ लिए ही मदद करते हैं इश्वर से भी मुफ्त में कभी कुछ मत मांगा पहले सोचो के बदले में क्या दे सकते हो भक्ति? कर्म? सेवा? कुछ तो दे सकते हो पहले साई पताने सरकार ने हमें क्यों गुलाए है? पताने कुल करने सरकार ने क्यों गुलाए है? अरे सबर करो, अभी पता बदा ज़्याएगा सही कह रहा है वन, कहीं कोई नई मुशीबत नहीं आने वाली है क्या पता? डिखते है यह लोग यहां क्यों आये हैं गंगारम जी चिन्ता हो रही है चिन्ता मत कीजिए सरकार देख लेना इसमें भी आपके जीत ही नजर आएगी आज तो मैं ऐसा डाव खेलूंगा कि चित भी मेरी और पड़ भी मेरी होगी आज तो में आज तो में आज तो में राणों जी कुष्ट्रोग से मुक्त हो चुका है इसलिए मैं आप लोगों से बिनती करने आया हूँ कि अपा पाटिल जी और उनके परिवार पे जो प्रतिवन्न लगाये गए थे उन्हें हटाने के बारे में आप जरूर सूची हरी हो कि कुलकर्णी सरकार जन्ता की मावनाओं का सम्मान करते हैं तो क्या इनको यह अधिकार नहीं है कि यह स्वयम उन प्रतिवन्दों को हटाने का आदेश देदे लेकिन नहीं वो आप सब को यह अधिकार दे रहे हैं अपनी जालबाजी और अपनी हार को छुपाने का अच्छा तरीका ठूणने का लाहे कुलकर्णी सरकार ने अरे भाई बोलिये हाँ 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 हटाना चाहिए हाँ हटाना चाहिए बिलकुल हटाना चाहिए कल अप्पा पाटिल जी समस्तगाव के लिए खोग का आयोजन करेंगे और उसके पश्चात ही वो प्रतिबंद से मुक्त हो पाएंगे भोग कल हाँ हाँ यही नियम है ना बाईजापका जिस पर से भी प्रतिबंद हटाया चाहता है वो पुरे गाव के लिए भोग का आयोजन करता है इसमें आश्चर्य कैसा यदि आज ही भोग संभव होता आज ही प्रतिबंद उठ सकता था और वैसे बाईजापका इतनी प्रतिक्षाकी है एक दिन और सही बैसे भी वो एक दिन भोग के तयारी में ही जाएगा कल मारुति के मंदिर में मध्यान के पश्चात एक अतिशुब मोरत है कल दोपेर के बाद अगर प्रतिबंद अटाये गया तो बहुत देर हुजाएगी आज फसल की बिकरी का आखरे देन है और अगर आज फसल नहीं भी की तो पुरे साल भर परिवार का पोशन कैसे करूगा अब तुमारी फसल की बरबादी को वो बैरागी भी नहीं बचा सकता यरी किसी प्रकार की साहता चाहिए तो निसंकोच कहिएगा हर्यो सरकार तो धन्य है यहा धन्य है धन्य है धन्य है? धन्य क्यों है? बताओ क्योंकि कुलकरणी सरकार श्रीडी के भलाई के बारे में सोचते है बीना पक्षपात किये हर्योम सबका मालिक एक साई, क्या हुआ? ये लोग यहाँ? क्या हopt? क्या क्या आपकी फसल है पाजी इन लोगों ने काठी आपके लिए और इनों ने किसी प्रतिबंद का उल्लंगन भी नहीं किया है क्योंकि ये लोग शिरिडी के वासी नहीं है आपकी फसल पिक्री के लिए तयार है अपाजी श्रद्धा सबुरी श्रद्धा सबुरी मैं जानती थी तुमारे होते हुए सब अच्छा ही होगा कैसे होगा ये नहीं पता था लेकिन पता था कि मैंने कुछ नहीं किया बाजामा जो कुछ किया है इन लोगों नहीं किया है पर ये लोग तो इस काउं के भी नहीं हैं अगर हम सब अपनी सरहदों को मिटा कर अपनी परेशानियों से उपर उठकर एक दूसरे की मदद करने लगें तो स्वर्ग यहीं इसी जमीन पर मिल जाएगा और यही मानव जीवन का मूल उद्देश भी तो है धर्म की रहा पर चलने वालों को बहुत कठिनाईयों का सामना करना पड़ता है मगर ऐसे लोगों की मदद करने के लिए धीरे धीरे पूरी काइनाच चुड़ जाती है इस संगर्ष में समय तो लगता है लेकिन अंत में धर्म की जीत होती है और अधर्म की हार आपकी फसल पिक्री के लिए तयार है अपाजी अषल आपकी फे अधर्म बाईजा अका, मैं बहुत शर्मिन्दा हूं मुझे माफ कर दिजे माफी माँडने का दिन नहीं है यह इंसने लोगों को बुला के खिलाना पिलाना है देख तो लीजे इतना अनाज है ना सब के लिए होतो जायेगा ना कोई चिंता नहीं है मुझे है तो अच्छा है ना है तो ना सही मेरा साही, मेरा बेटा है मेरे साथ, मेरे पास. परता जी, ये तो गाओ जाने के सपने देखने लग गया. ये पतनी को मेरे जरूरत है. ने चाल, कोई भी जूटी मूटी कहानी बना के पतर लिखा के लिखा के लिखे आ गया, और सोचता है तुझे छुटी मिल जाएगी? नहीं, मैं जूट नहीं बोल रहा हूँ. मैं, मैं एक बार सरकार से दरखास करता हूँ. देख, सरकार आज पहले से बहुत गुस्यम है. ये चिठी लेकर उनके बास जाएगा ना, तो तेरी चमडी उधेड़ देंगे. जैसे तेरे बाप की उधेड़ी थी एक बार. लेकिन मेरी पत्ते बीमार है. लो, मत भूल कि तु दास है, दास. उस्तों से. और दास को अधिकार वही होते हैं, जो उनका स्वाम्मी तेय करता है. ए, ये ले, चल निकल. पहले ही भूक ने दिमाग खराब किया है हमारा. चल निकल. फिर से आप बिना बताया आगाए. ये सूखे फूल क्यों ही कठा कर रहे है? इनमें नए जीवन का स्रोत है, राणोजी. इनके बीच, इनसे नए पौधे जन्म लेंगे. मुझे दीजे. मैं आपसे कह चुका हो न, आपसे आपका सारा काम मैं करूँगा. चाहे वो द्वारका माई की साफ सफाई हो, या फिर लेंडी बाग में फूल पोधों की सेवा, या फिर घर-घर जाकर बिख्षा मांगना. अपसे आप अपना सारा काम इस डास पर छोड़ दीजे. राणो जी, खुद को किसी का डास समझना, या किसी और को अपना डास समझना. दोनों मानवता का अपमान करना है, उस हीश्वर का अपमान करना है, जिसने हम सब को बराबर बनाया है, उसी प्यार से. तुम द्वारका माई में रहते हो, राणो जी, उस द्वारका माई में जहां सब बराबर है, कोई छोटा बड़ा नहीं है. मैं तो केवल आपकी सेवा करना चाहता हूँ सेवा करने में और दास होने में इन दोनों में फर्क होता है राणो जी सेवा अपनी इच्छा से की जाती है बिना किसी स्वार्थ के दास वो होता है जिस से उसके अधिकार छीन लिये जाते हैं उसकी आजादी छीन ली जाती है उसकी मजबूरी का फाइदा उठाया जाता है दास कहना या दास होना दोनों ही पाप है मुझे माफ कर दीजे साई पर सेवा तो करने दीजे मैं दिन बार करूंगा क्या जो मुझे अच्छा लगता है वो मैं करता हूँ तुम्हे क्या अच्छा लगता है तुम्हे क्या करना है ये खुद तुम्हे सोचना होगा ये आज कोई उसकी हत्या कर दें तो मैं उसके बदले में कुछ भी देने के लिए तयार हूँ अगार में महीं घज़के करता हूँ हरना है झाल झाल